सर्दियों का मोसम है और इस मोसम में बच्चों को खासी जुखाम बहुत गोनली होता रहता है एक बार हो गया फिर ٹिक, हो गया फिर दुबारा हो गया जब तक सर्दिया चली नहीं जाएंगी हमारे बच्चों के ऐसे ही परिशान करता लएट है और हम अजह पेरेंट क्या करते हैं बच्चे को قांसी हुई उसको खाल की दावय किला दी हैŁएогда जाथ दिक तो हम दॉक्टर के पास जाते हैं और भी हैं दॉक्टर हमें कम से कम देना पड़े या फिर नाहीं देना पड़े Hello everyone, welcome back to my channel मैं हुँ सुजाता, आप देख रहे हैं Momins Jaiari Hindi सीखो तो पूरा सीखो और आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसा मालिश का तेल बताने वाली हूँ सरसो के तेल का एक ऐसा मिक्स्चर बताने वाली हूँ जो आप अपने बच्चों के लिए यूज कर सकते हैं तब जब उन्हें खासी जुखाम हो या फिर ठंड की चपेट में बच्चे आई हुए हो मेरे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लिए टेस्ट अपडेट्स के लिए तो बेसिकली ये जो तेल है ये जो मिक्स्चर है इसमें हम सरसो का तेल यूज कर रहे हैं उसके साथ साथ लैसोन यूज़ कर रहे हैं, अजवाइन यूज़ कर रहे हैं और मेथी दाना यूज़ कर रहे हैं ये सारी चीज़े जो होती हैं ये बहुत गरम होती हैं और जब हम इसका mixture बनाके बच्चे को लगाएंगे, मालिश करेंगे तो ये बच्चे के शरीर को एक गरमाहट देती हैं चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो mixture है ये आपको बनाना कैसे है उसके बाद हम बात करते हैं कैसे लगाना है, कहां लगाना है और क्या-क्या सावधानिया आपको बरतने हैं लेकिन ये बाकी की सारी चिज़ें आपको जरूर लेनी है इस mixture को बनाने के लिए सबसे पहले हम अपना एक तड़के वाला पैल ले ले लेती हैं उसमें मैंने अपना ये ससोगा तेल डाल दिया है जब ये तेल गरम हो जाएगा तब हम इसमें अपना सबसे पहले डालेंगे लेसुन तो तेल के गरम होती ही मैंने इसमें लेसुन डाल दिया है अब जब तक लेसुन थोड़ा सा हलके बूरे रंका नहीं हो जाता है तब तक हमें इसे पकाना है अब हमारा लेसुन जो हो हलका हलका पक गया है अब मैं इसमें डाल दूँगे अपना एजवाइन और मेथी दाना और इसको हमें बस थोड़ी देर पकाना है यह सारी चीजें पक जानी जहिए जलाना नहीं है बस इनको पकाना है तो यह देखिए हमारा मिक्षर एकदम रेडी सारी चीजें पक चुकी है इन सब का रस जो है वो इस तेल के अंदर आ जाना चाहिए अब हम थोड़ी देर के लिए इस तेल को रख देंगे ताकि यह ठंडा हो जाए इसके बाद हम इसे किसी ग्लास के या स्टील के किसी बॉटल में डालके डख लेना प्लास्टिक में डा अब मैं इसको चान के अपने ग्लास के वोटल बे डालके रख लूगी तो यह देखी हमारा तेल एकदम डेडी है अब बात करते हैं इसको कैसे लगाना है तेल को आप जब लगाएंगे तो हलका सा गरम करके लगाना एज़टीज मत लगाना थोड़ा सा हलका गरम करके बच बच्चों की मालिश करने के लिए सबसे बैस्ट माना जाता है इसमें एक्चुली हीटिंग प्रोपर्टी होती है जो बच्चों के शरीर में गर्माहत लेकि आएगी उनकी चेस्ट कंजेशन यानि के जो चाती में बलगम जम जाता है बच्चों को खाना खाने कामन नहीं कर बाहर आजाएगा इसी तरह से जो हमारा लहसुन है अजवाइन है मेथी है यह सब गरम होते हैं और जब यह सारी गरम चीजें मिल जाती है तो यह और भी जादा जल्दी असर आपके बच्चे पे दिखाती है इस तेल को आपको बच्चे की चाती पे लगाना है उसके बैक पे लगाना है उसके पेरों में लगाना है यानि के तलवों पे लगाना है अच्छे तरीके से और जो पेरों के नेल से उन पे भी लगाना है और हाथों पे भी आप इस तेल को लगा सकते हैं हाथेली पे और इन नाखुनों पे यहां पे सबसे ज्यादा बैस्ट इस तेल का लगा ले तो अगर आप बच्चे के हाथों पे लगा रहे हैं तो आपको बहुत कैफुल रहना है कि बच्चा जो है हाथ आख में या मुँ में ना लगा ले या फिर आप इस पे लगाना स्किप कर दीजिए खाली छाती पे लगाईए बैट पे लगाईए और तल्वों पे तो जरूर लगाना है इसके बाद आपको जो सबसे जादा ध्यान रखना है सावधानी रखनी है वो ये है कि बच्चे को हवा बिलकुल नहीं लगनी चाहिए क्योंकि ये बहुत गरम होता है इसको लगाने के बाद बच्चे को आपको पूरी तरह से कवर कर देना है और बेस्ट टाइम है इस तेल को लगाने का जब बच्चा सो जाता है अगर बच्चे को बहुत जादा ठंड लगी हुई है तो दिन में दो बार लगाई है जब दिन में बच्चा सो जाए तब और रात में सो जाए तब अगर बच्चे को नॉर्मल सी ठंड लगी हुई है तो बस एक ही बार लगाई है रात में बच्चे को ये तेल अच्छे से लगा दीजिए, अच्छे से थोड़ा हलके हाथ से मालिश कर दीजिए, पैरों पे अच्छे से मालिश कर दीजिए, पैरों में सोक्स पहना देना और फिर बच्छे को अच्छे से ब्लैंकेट से कवर कर देना, हलका सा पसीना बच्छे को आए सुभा बच्चे को नहला दीजी एक दिन में ही देखना आपको बच्चे की ठंड में बच्चे की खासी जुखाम में आपको फर्क दिख जाएगा एक और बात जो आपको ध्यान रखनी है वो यह कि आपको इसे रूटीन नहीं बनाना है यह मत समझना कि ठंडी है ठंडी का यह रोज लगा दू ऐसा बिल्कुल नहीं करना है यह तभी यूज करना है जब बच्चे को ठंड लगी है बच्चे को खासी जुखाम है तभी आपको इसको यूज करना है मुझे पूरी उमीद है कि आपके बच्चों के लिए भी बहुत अच्छे से काम करेगा पस जो बा अगर आप इसको लगाओगे तो हो सकता है बच्चे के फेस पे लालाल दाने आजाएं को कि बहुत घरम होता है तो बस इन सब बातों का ध्यान रखना और आपके बच्चे की जो सर्दियां है आपकी जो सर्दियां है बड़ी आराम से निकलेंगी और यह तहीं सिरफ आप बच्चों के लिए लहीं आप अपने घर के हर उस मेंबर के लिए यूज कर सकते हैं जो बड़ी जल्दी ठंड की जपेट में आ जाती हैं तो आई होप आप सब की सर्दियां बड़ी आराम से कटें हैपी विंटर्स आपके लिए और आपकी बच्चों के लिए अगर वीड खुश रही अपने बच्चों का देहां रहें